दोस्तों, आज के इस एक्सेल की Video की बात ही निराली। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि जब मैंने इस Video को बनाया था तो मैं काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड था आपको बताने के लिए। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर ही देखिए मैं क्या बताने वाला हूँ। यहाँ पे देखिए ऊपर टाइटल दिया है seat bookings tricks in Excel. जी हाँ, एक Trick है सीट बुकिंग की। मैं बस यहाँ पे सीट बुक कर रहा हूँ, यह दिखाई दे रहा है इस बॉक्स में कहीं पे भी मैं Click कर रहा हूँ तो ये बुक होते जा रहा है। बस Click करना है और मुझे अनबुक करना है तो यहाँ पे डबल Click मैं करूँगा, हट रहा है। और जैसे मैं बुक करते जा रहा हूँ तो यहाँ पे बुक करके काउंटिंग आ रहा है, कितने बुक हो गए सीट और कितने पेंडिंग्स है। जैसे आप Click करोगे एंटायर ये जो बॉक्सेस दिखाई दे रहे हैं, मैं कहीं पे भी Click करूँगा वो बुक होते जाएगा और मैं अगर डबल Click करूँगा तो वो अनबुक होगा। वाह, इंटरेस्टिंग। एक्सेल में ऐसा हो सकता है? अगर आपका ऐसा सवाल है तो मैं बता दूं, जी हाँ कर सकते हैं और ये मैंने इन्वेंट किया है एक्सेल के अंदर। तो चलिए, आप अगर इंटरेस्टेड हो एक्सेल में ऐसा कुछ सीखने के लिए जिससे आपका नॉलेज तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, साथ में लोग आपको सल्यूट भी करेंगे। ऐसा कुछ करने के बाद तो डेफिनेटली करेंगे ना दोस्तों कि एक Click से सीट बुकिंग होता है। मैं सतीश, learn More चैनल में आप सबका स्वागत करता हूं। Let's begin. लेकिन Video में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताऊं दोस्तों, आप अगर बनना चाहते हैं कंप्यूटर में स्मार्ट तो आपको करना होगा मेरा चैनल सब्सक्राइब और सब्सक्राइब के बाजू में जो बेल आइकॉन है उस पर भी Click कीजिएगा ताकि मेरे Video की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलेगी और आप कंप्यूटर में स्मार्ट बनोगे, डेफिनेटली बनोगे। चलिए आप बढ़ते हैं आज के टॉपिक की ओर। दोस्तों, इस Video को स्पॉन्सर किया है वंडरशेयर PDFelement ये सॉफ्टवेयर कंपनी ने। जी हाँ, इनका PDF एडिटर एक सॉफ्टवेयर है जो कि आपको PDF एडिट करने के लिए अलाउ करता है। उसमें पुराना टेक्स्ट हटा के आप नया टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं, आप टेक्स्ट बॉक्स ऐड करके टाइटल ऐड कर सकते हैं, या फिर आप PDF में इमेज भी ऐड कर सकते हैं। इतना ही नहीं दोस्तों, ये PDF फाइल को अलग-अलग फॉर्मेट में convert करने के लिए भी अलाउ करता है। जैसे आप PDF को वर्ड में convert करना चाहते हैं या आप एक्सेल में convert करना चाहते हैं। साथ ही में पावर पॉइंट, इमेज या टेक्स्ट फाइल में भी PDF को आप convert कर सकते हैं, वो भी बहुत आसानी से। और इसके साथ साथ ढेर सारी PDF फाइल को कंबाइन करने का ऑप्शन वंडरशेयर PDFelement आपको देता है। तो इतने सारे फीचर्स आपको एक ही सॉफ्टवेयर में मिलने वाले हैं जिसका नाम है वंडरशेयर PDFelement। ज़रूर डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने दी है, एक बार Click करके चेक कीजिएगा। और अभी आप डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दी है उस पर Click करके खरीदते हो तो आपको मिलने वाला है सिक्सटी डॉलर का डिस्काउंट। और मैं आपको बताऊं कि इस वेबसाइट पे स्टार्ट ट्रायल का भी ऑप्शन दिया है, जहां पे Click करके आप इस सॉफ्टवेयर को ट्रायल बेसिस पे यूज करके भी देख सकते हैं। बाद में जब आपका मन हो तब खरीद सकते हैं। तो अगर आपका PDF से रिलेटेड कुछ भी काम है तो वंडरशेयर PDFelement डेफिनेटली आपको हेल्प करेगा, क्योंकि उसके अंदर एक ही जगह पे आपको बहुत सारे फीचर्स मिलने वाले हैं। तो चलिए अब बढ़ते हैं अपने टॉपिक की ओर दोस्तों।
सो, जैसे कि मैंने इंट्रो पार्ट में आपसे कहा दोस्तों कि हम बस क्लिक करेंगे तो सीट बुकिंग होने वाली है और डबल क्लिक करेंगे तो सीट बुकिंग यहाँ पे कैंसिल होने वाली है और उसका काउंटिंग भी यहाँ पे आ रहा है। तो उसके लिए करना क्या है, मैं एक नए वर्कबुक में आपको दिखाना चाहूँ। पहले मैं यहाँ पे नया वर्कबुक ओपन करता हूँ। तो यहाँ पे मेरे पास है नया वर्कबुक और मैं आपको दिखाऊँ, मैं यहाँ पे पहले तो जूम कर रहा हूँ इसे। जूम करने के लिए वैसे शॉर्टकट की अल्ट वी जेड यूज़ कर सकते हैं और एक्सेल की जो भी शॉर्टकट कीज रहती है उससे रिलेटेड मैंने एक Video बनाया है एक सौ एक शॉर्टकट कीज ऑफ एक्सेल, जो कि आपको ज़रूर चैनल पे विजिट करके देखना चाहिए। उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में देने वाला हूँ दोस्तों कि एक्सेल के अंदर कौन कौन सी शॉर्टकट्स रहती है और वो आपको कैसे यूज़ करनी चाहिए। 101 शॉर्टकट जिससे आपका एक्सेल में काम करने का स्पीड डेफिनेटली बढ़ेगा। तो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि फिलहाल हमें करना क्या है, वो तो मैंने बता दिया कि शॉर्टकट कीज का Video देख लो, लेकिन यहाँ पे हमें करना क्या है, मुझे जो भी सेल्स के अंदर सीट बुकिंग्स करनी है उसके लिए करना क्या है। मैं सबसे पहले तो मैं सी टू से बुकिंग करना चाहता हूँ, यहाँ पे सी टू सेल से, क्योंकि यहाँ पे मैं काउंटिंग करूँगा उसका। तो मैं यहाँ पे काउंटिंग के लिए भी लिख देता हूँ। चलिए यहाँ पे मैंने लिखा बुक और यहाँ पे लिखा मैंने पेंडिंग सीट्स, ये दोनों टाइटल लिख दिए। अब मैं यहाँ पे सी टू से सिलेक्ट करूँगा, यहाँ पे कुछ भी ऐसा बी लिखिए, फिलहाल तो बी लिखिए और ड्रैग करते जाइए कहाँ तक आपको सीट बुकिंग का ये बनाना है। सपोज मुझे जेड तक बनाना है और हॉरिजॉन्टली भी ऐसा ड्रैग करना है, मुझे 17 18 रोज़ तक बनाना है, जितना भी आपको बनाना है उतना कर सकते हैं। और ये सारा बी लिखने के बाद पूरा मैंने ड्रैग किया, बी सारी जगह पे लिख दिया और उसके बाद अल्ट एच ओ आई कीजिए। अल्ट एच ओ आई से होगा ऑटो फिट कॉलम विड्थ, दिखाई दे रहा है। और उसके बाद इसे सेंटर रख देता हूँ मैं और इस बी को डिलीट कर देना है। बस मुझे इस बॉक्स की की ज़रूरत की ज़रूरत नहीं है। बी लिख के मैंने बस उसका साइज़ वहाँ पे कर दिया। उसके साथ मैं यहाँ से ऑल बॉर्डर्स करूँगा, कलर चाहिए तो कलर कर सकते हैं लेकिन कलर की ज़रूरत नहीं है। ऑल बॉर्डर्स कहाँ से करना है ऑल बॉर्डर्स पता नहीं है, तो यहाँ पे देखिए सिंपल है, यहाँ पे क्लिक करके नीचे आपको ऑल बॉर्डर्स ऑप्शन दिखाई दे रहा है, जिसके ऊपर क्लिक करेंगे तो बॉर्डर्स मिल जाएगा। सो यहाँ पे बॉर्डर मिल गया, यहाँ पे हेडिंग देना है, सिलेक्ट कीजिए इसको, मर्ज एंड सेंटर और हेडिंग दे दीजिए सेमिनार सीट बुकिंग्स। आप कुछ भी नाम दे सकते हैं, आपको जो लगा वो दे दीजिएगा। फिलहाल यहाँ पे बोल्ड वगैरह इस सबको भी कलर देना है, तो मैं ऐसे कुछ कलर वगैरह देके यहाँ पे रख देता हूँ। सो डेफिनेटली आपको ये बेसिक चीज़ें तो समझ में आई होगी कि इसमें करना क्या है। ये मैंने बस एक फॉर्मेट पहले बना दिया है जो कि आपको बहुत ईजिली बनाने आ जाएगा, उसमें कोई ज़्यादा मैंने ट्रिक या फार्मूला यूज़ नहीं किया है। हाँ, यहाँ पे बुक के लिए फार्मूला ज़रूर यूज़ करना पड़ेगा हमें, वो है Countif. बुक के लिए फार्मूला कौन सा होगा, देखिए Countif formula रहेगा। Countif आपने सीखा है, मैंने ऑलरेडी फार्मूलाज एक 31 फार्मूलाज इन एक्सेल का Video बनाया था जिसमें Countif, Countifs, SUMIF, SUMIFS सारे बताए हैं, वो Video जरूर देख लेना अगर आपने नहीं देखा है। 31 फार्मूलाज इन एक्सेल, लगभग पौने दो घंटे का Video जरूर देख लेना दोस्तों, एक्सपर्ट बनना है तो ये सारी चीज़ें देखनी पड़ेगी। सो यहाँ पे देखिए Countif मैं टाइप कर रहा हूँ, रेंज और क्राइटेरिया आ रहा है। रेंज में मैं रेंज सेलेक्ट करूँगा पूरी सीट्स जहाँ तक मेरे बुक है, यहाँ पे लास्ट 17 रोज तक बुक है तो 17 लूँगा मैं यहाँ पे, और उसके बाद कोमा, उसके बाद मैं बुक के लिए यहाँ पे लिखूँगा बी, दैट्स इट, इतना ही लिखना है। देखिए Countif में हमें देना रहता है रेंज, मैंने रेंज दिया C two to Z seventeen और यहाँ पे बी दे दिया मैंने बुक के लिए। अब मैं यहाँ पे पेंडिंग के लिए निकालना चाहता हूँ तो CountBlank, CountBlank में मैं सिलेक्ट करूँगा इस रेंज को और यहाँ पे मैं पूरी रेंज को फिर से एंटर कर दूंगा। बस CountBlank से क्या होगा, ब्लैंक काउंटिंग होगा। अभी फिलहाल तो पूरे ब्लैंक है और बुक एक भी नहीं है। अगर इसमें आप किसी में भी बी लिखते हो तो वहाँ पे देखो क्या हो रहा है, काउंटिंग आ रहा है ना। सो हमने ये फॉर्मूलाज दे दिए। बेसिकली ये फॉर्मूलाज आपको पहले देने आने चाहिए और ये सिंपल है, एक Countif का फॉर्मूला यूज़ करना है, एक CountBlank का फॉर्मूला यूज़ करना है और ये सारी चीज़ें तो आपको आती होगी क्योंकि आप मेरे रेगुलर व्यूअर हो, ये सारी चीज़ें मैंने पढ़ा दी है मेरे चैनल के ऊपर वीडियोस बना के। अब मुझे करना क्या है, ये एक स्टेप्स याद रखना है। यहाँ पे अभी मुझे क्लिक करने के बाद बी चाहिए और ग्रीन कलर भी चाहिए और डबल क्लिक करने के बाद क्या चाहिए, अनबुक, मतलब बुक हट जाना चाहिए। तो ये बहुत सिंपल है, आपको करना क्या है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो आपको यहाँ पे कोड दिखाई दे रहा है, code one by learn more, code two by learn more, यहाँ पे दिखाई दे रहा है दो कोड और इन दोनों कोड को आपको करना है कॉपी। अब इस कोड में क्या है मैं आपको समझाऊंगा, लेकिन इसको बस आपको कॉपी करना है सबसे पहले और आपकी एक्सेल फाइल में चले जाना है। इसके अंदर अल्ट एफ इलेवन करना है। अब ये कोड आपको कहाँ से मिलेंगे आपने पूछा है मुझे, तो मैं आपको बताऊं कि उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, जहां से क्लिक करके आप मेरे ब्लॉग को विजिट करके ये कोड वहां से कॉपी कर सकते हैं। मेरे वेबसाइट पे ये कोड अवेलेबल मिलेगा आपको दोस्तों। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि कॉपी करते समय एक भी लाइन यहाँ पे ना छूट जाए। ये एंड सब्जेक्ट से सारा का सारा कोड, कोड वन और कोड टू, ऐसे दोनों कोड आपको यहाँ पे कॉपी करने हैं। मैंने कॉपी कर लिया और कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पे आ चुका हूँ। जैसे कि आपको बताया मैंने कि शीट के अंदर मैंने अल्ट एफ इलेवन प्रेस किया था, दोबारा दिखाता हूँ अल्ट एफ इलेवन। शीट के अंदर अल्ट एफ इलेवन प्रेस करने के बाद आपके सामने आता है Microsoft Visual Basic application window. आपने अगर मेरे पुराने Video देखे रहेंगे तो उसमें इसके बारे में मैंने बताया ऑलरेडी। सो ये जो वी बी ए स्क्रीन है, इसे शॉर्ट में वी बी ए स्क्रीन बोलते हैं हम लोग दोस्तों। इसके अंदर आपको लेफ्ट साइड में आपको शीट मिलेगी, जो ओपन वर्कबुक है उसी का शीट मिलेगा। बुक वन ओपन है हमारा और शीट वन वहाँ पे दिखाई दे रहा है। अगर आपके दो चार वर्कबुक ओपन है तो यहाँ पे बहुत शीट्स आ जाएंगे और आप कंफ्यूज हो जाएंगे। इसलिए आप क्या करो, एक ही वर्कबुक ओपन रखो, ज़्यादा कंफ्यूजन नहीं हो। इसीलिए आपको क्या करना है, बस एक ही वर्कबुक ओपन रखना है। उसके लिए अल्ट एफ इलेवन प्रेस करना है कीबोर्ड से और फिर यहाँ पे इस पैनल में प्रोजेक्ट एक्सप्लोरर बोलते हैं इसको। अगर ये नहीं आया तो व्यू में जाओ और प्रोजेक्ट एक्सप्लोरर करके है ये ऑप्शन, इस ऑप्शन पे क्लिक करो और उसके बाद शीट वन पे राइट क्लिक करो और यहाँ पे शीट वन पे राइट क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन है जिसका नाम है व्यू कोड, जिसके ऊपर आपको करना है क्लिक और जैसे क्लिक करोगे एक विंडो खुलेगी और इस विंडो में इस कोड को करना है पेस्ट। जो कोड हमने कॉपी किया था इस कोड को यहाँ पे करना है पेस्ट। इस कोड में आखिरकार होगा क्या मैं आपको बताता हूँ।
अभी मैंने जो रेंज ली थी ना, वो जो जहाँ पे मैंने बी टाइप करने के लिए बॉक्स तैयार किए, वो है मेरी C two to Z seventeen. यहाँ पे अगर आपकी अलग रेंज है तो आप यहाँ पे रेंज बदल सकते हैं, ये कोड में दिखाई दे रहा है। तो मैंने रेंज में ऑलरेडी लिखा है कि अगर ये रेंज में इंटरसेक्शन होता है कहीं पे भी और मैं क्लिक करता हूँ कहीं पे भी, तो वो क्या होगा, उसका colour selection dot interior colour हो जाएगा ग्रीन, यानी कि ग्रीन को मैंने 255 रखा है, ग्रीन कलर हो जाएगा। साथ में उसके सिलेक्शन में कौन सी वैल्यू फिल होगी, बी, मतलब जहाँ पे भी मैं क्लिक करता हूँ, माउस से सिलेक्ट करता हूँ, वो बी बुक हो जाएगा। अगर मैं डबल क्लिक करता हूँ, यहाँ पे देखिए दूसरा प्रोग्राम क्या है, ये तो सिलेक्शन चेंज का प्रोग्राम है पहला, और दूसरा प्रोग्राम क्या है, वर्कशीट बिफोर डबल क्लिक। अगर मैं डबल क्लिक करूंगा उस सेल के ऊपर तो होता क्या है उस वर्कशीट में चेंजेस, उस वर्कशीट में मतलब इस रेंज में, ये रेंज तो वही रहेगी, इस रेंज को हमने टारगेट किया है, इस रेंज के अंदर उसका कलर हो जाएगा व्हाइट। ये जो है ना R G B two fifty five, two fifty five, two fifty five, मतलब व्हाइट कलर होगा और उसकी वैल्यू हो जाएगी ब्लैंक। वैल्यू जो बी के किए थे ना मैंने, वो ब्लैंक हो जाएगी। ये छोटा सा एक्सप्लेनेशन मैंने बताया, आपको ज़रूरी पड़ सकता है शायद इसमें क्या हो रहा है इस कोड के अंदर ये समझने के लिए, तो मैंने एक्सप्लेनेशन दिया है। और आप चाहते हैं इसे मैं डिटेल में एक्सप्लेन करूँ तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख दो, मैं एफबी पेज पे इसका वीडियो ज़रूर अपलोड करूँगा मेरे जो वीबीए इंथुजियास्टिक लोग हैं उनके लिए। सो वीबीए लवर्स के लिए तो होगा ही होगा। फिलहाल तो आप ये देखिए इससे होगा क्या। अभी मैंने ये कोड प्रॉपरली लिख दिया है, सब कुछ हो गया है। यहाँ पे आएंगे हम शीट के अंदर, बस क्लिक करेंगे, क्लिक करेंगे, क्लिक करेंगे, कौन से भी रो में, ये जो बॉक्सेस मैंने लिए हैं इसमें सी टू से लेकर, मैंने सी टू लिया है, सी टू से लेकर जेड सेवनटीन तक आप कोई भी बॉक्स में क्लिक करते जाओगे तो वहाँ पे बुक होते जाएगा, और डबल क्लिक करूँगा मैं यहाँ पे तो अनबुक होते जाएगा। है ना मैजिक दोस्तों। अब फाइनली बारी आती है इस वर्कबुक को सेव करने की। तो हमेशा याद रखो, जब भी आप कोई कोड वाला वर्कबुक लेते हैं तो उसे सेव करते समय आप मैक्रो इनेबल लोगे, right. So Excel macro enable ये याद रखिएगा। और फिर इसके नाम देके जो भी नाम देना है आपकी मर्जी, भाई आपका वर्कबुक है, आप सीट बुकिंग नाम दे दो या फिर सेमिनार सीट बुकिंग दे दो, मूवी सीट बुकिंग दे दो, यहाँ पे नाम दे के उसको सेव कर दो। इंटरेस्टिंग चीज़ लगी होगी आपको, उम्मीद है आपसे कि आप इस वीडियो को ऑलरेडी लाइक कर चुके होंगे। मैं आपको एक बात बताऊं कि इस कोड के अंदर की जो चीज़ें हैं आपको समझनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में फेसबुक लिंक दी है, उसके ऊपर क्लिक करके मेरे फेसबुक पेज पे लाइक करके रखिएगा, फॉलो करके रखिएगा, वहाँ पे मैं वीबीए के ट्यूटोरियल्स भी अपलोड करने वाला हूँ। सो, मैं आपको और एक बात बताना चाहूँगा कि रियल ट्यूटोरियल चैनल पे कोरल ड्रॉ का एक लंबा सा वीडियो अपलोड हो चुका है जो कि लगभग साढ़े तीन घंटे का है। आप देखना ना भूलिएगा, क्योंकि आप बनना चाहते हैं डिजाइनिंग में एक्सपर्ट तो आपको कोरल ड्रॉ आना चाहिए। साथ ही में उसके ऊपर फोटोशॉप का ऑलरेडी वीडियो मैंने अपलोड किया है रियल ट्यूटोरियल चैनल, आप अगर मेरे रेगुलर व्यू हो तो आपको पता ही होगा। और पेज मेकर का भी वीडियो आने वाला है दोस्तों। और learn more चैनल पे आने वाला है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का बिगिनर टू एडवांस वीडियो, जो कि आप सभी ने रिक्वेस्ट की मुझे।
मैंने काम शुरू कर दिया माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का Video बनाने के लिए, अभी काम जारी है, Video बनेगा और इंटरेस्टिंग रहेगा और डिटेल में सारी चीज़ें मैं उसमें एक्सप्लेन करने वाला हूँ, तो ज़रूर उस Video का थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए, आपके लिए मैं जल्दी लेके आऊँगा। बस आज के Video में इतना ही दोस्तों, मिलेंगे अगले Video में कुछ और इंटरेस्टिंग एक्सेल के टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड या टैली के टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। तब तक चैनल के ऊपर और भी वीडियोज है, देखते रहिएगा, सीखते रहिए, सिखाते रहिए। Bye bye.